नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का SSC maker के यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज की वीडियो में हम 20 इम्पोर्टेंट क्वेश्चन डिटेल में डिस्कशन करेंगे। यह सामान्य विज्ञान के सीरीज का पार्ट 120 है, जो कि आने वाले railway NTPC group D, SSC CGL, CHSL bank आदि एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल है। यह क्वेश्चन विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं में बार बार पूछे गए हैं तथा बार बार रिपीट होते हैं। आइए स्टार्ट करते हैं।
प्रश्न नंबर एक, दोस्तों आज के वीडियो का पहला प्रश्न, दूध का दही में परिवर्तन किसके द्वारा होता है? दोस्तों दूध का दही में परिवर्तन जो होता है वह दोस्तों बैक्टीरिया के द्वारा होता है। ऑप्शन सी इसका राइट हो जाएगा। दोस्तों दूध में कैसीन नामक प्रोटीन उपस्थित रहता है। इसी प्रोटीन के कारण दोस्तों दूध सफ़ेद रंग का होता है। दही का निर्माण लैक्टिक अम्ल के बैक्टीरिया तथा कैसीन के बीच में रासायनिक अभिक्रिया के फलस्वरूप होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर दो, गाय के दूध के हल्का पीले रंग का कारण निम्न की उपस्थिति से है। तो दोस्तों केरोटिन की उपस्थिति के कारण गाय के दूध का जो रंग होता है वह हल्का पीला होता है। ऑप्शन बी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों बात करते हैं हम केरोटिन के बारे में। दोस्तों केरोटिन यह एक हाइड्रोकार्बन होता है। इसका सूत्र होता है C forty H fifty six. क्या दोस्तों C forty H fifty six इसका एक सूत्र होता है। दोस्तों दूध को पचाने वाला एंजाइम क्या होता है? तो आप बताएंगे दूध को पचाने वाला एंजाइम होता है दोस्तों रेनिन। क्या दोस्तों? रेनिन। यह दूध को पचाने वाला एंजाइम होता है। दोस्तों दूध में कैसीन नामक प्रोटीन पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर तीन, लाल रक्त कोशिकाओं यानी आरबीसी का रंग होता है। दोस्तों आरबीसी यानी लाल रक्त कोशिकाओं का रंग जो होता है हीमोग्लोबिन के कारण लाल होता है। ऑप्शन सी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों आरबीसी का रंग लाल उसमें उपस्थित हीमोग्लोबिन नामक प्रोटीन के कारण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर चार, जब एक व्यक्ति वृद्ध होने लगता है तो सामान्यतः उसका रक्तदाब होता है। तो दोस्तों आप बताएंगे जब एक व्यक्ति वृद्ध यानी बूढ़ा होने लगता है तो उसका रक्तदाब जो होता है बढ़ जाता है। ऑप्शन बी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों उम्र बढ़ने के साथ साथ मानव रक्तदाब यानी ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है। सामान्य रक्तदाब जो होता है एक सौ बीस स्लैश अस्सी होता है। दोस्तों रक्तदाब इससे अधिक होने पर हाई ब्लड प्रेशर तथा इससे कम होने पर लो ब्लड प्रेशर होता है। दोस्तों रक्त का दाब जो होता है वह स्फिग्मोमैनोमीटर के द्वारा मापा जाता है। प्रश्न नंबर पाँच, निम्न में से कौन सा रक्त वर्ग सार्वत्रिक दाता यानी यूनिवर्सल डोनर कहलाता है? तो दोस्तों निम्नलिखित में से रक्त वर्ग ओ को यूनिवर्सल डोनर कहते हैं। ऑप्शन इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों रक्त वर्ग ओ यूनिवर्सल डोनर कहते हैं, क्योंकि दोस्तों इसमें कोई भी एंटीजन नहीं होता है। इस रुधिर को सभी व्यक्तियों में चढ़ाया जा सकता है। दोस्तों रक्त वर्ग ए बी को, क्योंकि दोस्तों रक्त वर्ग ए बी को यूनिवर्सल रेसिपिएंट कहते हैं। दोस्तों इसे यूनिवर्सल रेसिपिएंट कहते हैं। दोस्तों यह सबसे रक्त ले सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर छः, मनुष्य के शरीर के रक्त का पीएच मान होता है। दोस्तों मनुष्य के शरीर का रक्त का जो पीएच मान होता है वह 7.4 होता है। कितना दोस्तों? मनुष्य के शरीर के रक्त का पीएच मान 7.4 होता है। ऑप्शन सी इसका राइट हो जाएगा। दोस्तों मनुष्य का जो रक्त होता है वह एक तरल संयोजी ऊतक होता है। दोस्तों इसका पीएच मान 7.4 होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर सात, प्रतिजन यानी एंटीजन वह पदार्थ होते हैं जो, दोस्तों एंटीजन यह प्रतिरक्षी यानी एंटीबॉडी के निर्माण को उद्दीप्त करते हैं। ऑप्शन सी इसका राइट हो जाएगा। दोस्तों प्रतिजन यानी एंटीजन वे पदार्थ होते हैं जो कि एंटीबॉडी के निर्माण को उद्दीप्त करते हैं, यानी यह एंटीबॉडी के निर्माण को प्रेरित करते हैं तथा दोस्तों यह प्रतिरक्षा तंत्र को परावर्तित करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर आठ, यूरिया किसके द्वारा रक्त से पृथक किया जाता है? दोस्तों यूरिया यह गुर्दा यानी किडनी के द्वारा रक्त से पृथक किया जाता है। ऑप्शन डी इसका राइट हो जाएगा। दोस्तों बात करते हैं यूरिया के बारे में। दोस्तों यूरिया यह अति सूक्ष्म अल्ट्राफिल्ट्रेशन क्रिया के द्वारा रुधिर से गुर्दों के द्वारा पृथक किया जाता है। दोस्तों यूरिया यह एक एक्सक्रीटरी मटेरियल होता है जिसका शरीर से बाहर निकलना अति आवश्यक होता है। दोस्तों यूरिया मूत्र के माध्यम से शरीर से एग्जिट होता है। क्या दोस्तों यह मूत्र के माध्यम से शरीर से बाहर निकलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर नौ, मानव हार्मोन इंसुलिन उत्पन्न होता है। तो दोस्तों मानव हार्मोन इंसुलिन जो होता है यह अग्नाशय के द्वारा उत्पन्न होता है, यानी ऑप्शन बी इसका राइट हो जाएगा। दोस्तों बात करते हैं इंसुलिन के बारे में। दोस्तों इंसुलिन एक हार्मोन होता है जिसका उत्पादन अग्नाशय में स्थित लैंगरहैंस की दीपिकाओं यानी आइलेट्स ऑफ लैंगरहैंस की बीटा कोशिकाओं के द्वारा होता है। दोस्तों इंसुलिन की कमी से मधुमेह यानी डायबिटीज नामक रोग हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर दस, निम्नलिखित में से कौन एक प्रोटीन नहीं है? तो दोस्तों निम्नलिखित में से ऑक्सीटोसिन यह एक प्रोटीन नहीं होता, बल्कि दोस्तों ऑक्सीटोसिन एक हार्मोन होता है। क्या होता है? यह एक हार्मोन होता है। ऑप्शन सी इसका ठीक हो जाए। दोस्तों ऑक्सीटोसिन यह एक लव हार्मोन यानी प्रेम का हार्मोन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर ग्यारह, आयोडीन की कमी से होने वाला रोग है। तो दोस्तों आयोडीन की कमी से होने वाला रोग दोस्तों घेंगा रोग होता है। ऑप्शन बी इसका राइट हो जाएगा। दोस्तों थायराइड हार्मोन के उत्पादन के लिए आयोडीन नामक तत्व अति आवश्यक होता है। शरीर में दोस्तों आयोडीन की कमी से थायराइड ग्रंथि में वृद्धि हो जाती है। दोस्तों आयोडीन की कमी से घेंगा रोग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर बारह, किसे पचाने हेतु शाकाहारी को लंबी छोटी आंत की आवश्यकता होती है? दोस्तों सेल्यूलोज को पचाने हेतु शाकाहारियों को लंबी छोटी आंत की आवश्यकता होती है। ऑप्शन डी इसका राइट हो जाएगा। दोस्तों सेल्यूलोज को पचाने के लिए शाकाहारी को लंबी छोटी आंत की आवश्यकता होती है, जिसे दोस्तों सीकम कहते हैं। क्या कहते हैं? इसे सीकम कहा जाता है। दोस्तों सेल्यूलोज एक कार्बनिक यौगिक होता है जिसमें एक ही प्रकार का अणु लगातार जुड़ने से एक बड़ा पॉलीमर बनता है। दोस्तों कपास के रेशे का लगभग 90% जो हिस्सा जो होता है वह सेल्यूलोज होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर तेरह। दोस्तों प्रश्न नंबर तेरह हमारा सल्फर का रासायनिक प्रतीक क्या है? दोस्तों सल्फर का रासायनिक प्रतीक होता है एस। क्या होता है? एस इसका रासायनिक प्रतीक होता है। ऑप्शन सी इसका राइट हो जाएगा। दोस्तों सल्फर का परमाणु भार होता है बत्तीस तथा इसका परमाणु संख्या होता है सोलह। क्या होता है दोस्तों? सल्फर का परमाणु संख्या सोलह होता है जबकि इसका परमाणु भार बत्तीस होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर चौदह, निम्न में से कौन एक निष्क्रिय गैस है? दोस्तों निम्नलिखित में से रेडॉन, रेडॉन एक निष्क्रिय गैस होती है। ऑप्शन बी इसका राइट हो जाएगा। दोस्तों रेडॉन को आर एन के रूप में प्रदर्शित किया जाता है। दोस्तों आवर्त सारणी के शून्य वर्ग या समूह अठारह के तत्व नोबल गैस या इनर्ट गैस कहलाते हैं। यह दोस्तों है helium, neon, argon, krypton, xenon तथा रेडॉन। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर पंद्रह, निम्न में से कौन सा पौधा थैलोफाइटा समूह में वर्गीकृत नहीं होता है? तो दोस्तों निम्नलिखित में से रिक्सिया यह थैलोफाइटा समूह में वर्गीकृत नहीं होता है। ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। दोस्तों थैलोफाइटा इन पौधों की शारीरिक संरचना में विभेदीकरण नहीं पाया जाता, यानी इनमें डिफरेंसेस नहीं पाया जाता। इन वर्ग में दोस्तों शैवाल, लाइकेन, कवक इत्यादि आते हैं। दोस्तों कारा, उल्बा तथा स्पाइरोगायरा यह दोस्तों तीनों ही शैवालों के एग्जाम्पल है। क्या है दोस्तों? यह तीनों ही शैवाल के एग्जाम्पल है। तो शैवाल जो होता है वह थैलोफाइटा में आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर सोलह, कवक की कोशिका भित्ति बनी होती है। दोस्तों कवक की कोशिका भित्ति जो होती है वह काइटिन की बनी होती है, यानी ऑप्शन सी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों कवक यानी फंगस। दोस्तों कवक के शरीर में जड़, तना तथा पत्ती का अभाव होता है। इनमें दोस्तों क्लोरोफिल नहीं पाया जाता। दोस्तों यह हेटेरोट्रॉफिक होते हैं। यह मृतजीवी, सहजीवी तथा परजीवी आदि हो सकते हैं। दोस्तों कवक की कोशिका भित्ति जो होती है वह काइटिन की बनी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर सत्रह, हरे पौधों में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में होता है। दोस्तों क्या होता है तो आप बताएंगे, हरे पौधों में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के दौरान होता है कार्बन डाइऑक्साइड को लेते हैं तथा ऑक्सीजन छोड़ते हैं। क्या करते हैं? सी ओ टू ग्रहण करते हैं तथा ऑक्सीजन को रिलीज करते हैं। इसका ऑप्शन नंबर भी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर अठारह, निम्नलिखित में से कौन एक कीटहारी पादप है? तो दोस्तों निम्नलिखित में से घटपर्णी जो होता है यह कीटहारी पादप है। ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। दोस्तों ये नेपेंथिस कुल कीटभक्षी पौधा होता है। यह श्रीलंका और इंडिया के असम में पाया जाता है। यह कार्निवोरस प्लांट होता है जो कि इसमें नाइट्रोजन की कमी होती है और इस कमी को पूरा करने के लिए यह छोटे-मोटे जीवों कीटों का शिकार करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर उन्नीस, ब्रायोफिलम में कायिक प्रवर्धन किसके माध्यम से होता है? तो दोस्तों आप बताएंगे ब्रायोफिलम में जो कायिक प्रवर्धन होता है यह पत्तियों के माध्यम से होता है, यानी ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। दोस्तों पौधों को पत्थर चट्टा भी कहते हैं। क्या कहते हैं? ब्रायोफिलम पौधों को पत्थर चट्टा भी कहते हैं। यह पौधों की हरी पत्तियों से नए शिशु पौधे का निर्माण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर बीस, निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी विषाणु द्वारा नहीं होती? तो दोस्तों निम्नलिखित में से मलेरिया रोग जो होता है यह विषाणु द्वारा नहीं होता, बल्कि ये प्रोटोजोआ से होता है। किससे होता है? प्रोटोजोआ से होता है। इसका ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। दोस्तों बात करते हैं मलेरिया के बारे में। दोस्तों जो मलेरिया शब्द है यह इटालियन भाषा से लिया गया है। इसका अर्थ होता है माला प्लस एरिया। क्या होता है? माला प्लस एरिया से मलेरिया बना है। ये एक इटालियन वर्ड है जिसका अर्थ होता है बुरी हवा। क्या होता है? इसका अर्थ होता है बुरी हवा। दोस्तों मलेरिया को क्या कहते हैं? इसे दलदली बुखार भी कहते हैं। यह रोग मादा एनाफिलीज मच्छर के काटने से होता है। क्या होता है? मादा एनाफिलीज मच्छर के काटने से मलेरिया होता है और इसका जो वाहक होता है वह प्लाज्मोडियम नामक प्रोटोजोआ होता है। दोस्तों आज की वीडियो से इतने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते थे। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और इस वीडियो की पीडीएफ आप SSC maker Telegram channel से प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों यह वीडियो आप सभी को मॉर्निंग में टेन ए एम पर प्रोवाइड की जाती है। धन्यवाद दोस्तों।